हलो अर्वेवन, स्टड़ी विदस्ट में आपका स्वागत है और आज हम अनुसंदान अभी छमता या जिसे हम कहते हैं रिसर्च अप्टिटूट से रिलेटिड कुछ इंपॉर्टन टॉपिक पर डिसकस करेंगे जैसे कि वर्क्शॉप क्या होती है, सैमिनार क्या होता है, इस सब टॉपिक पर आज हम डिसकस करने वाले हैं, और रिसर्च अप्टिटूट का ये हमारा दूसरा वीडियो है, और अगर आपने हमारी पहले की वीडियो नहीं देखी तो आप उसे जरूर देख लें, लिंक आपको डिस्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर आप UGC NET PAPER 1 के लगभग सभी टॉपिक्स कबर कर सकते हैं, तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक, तो आज सबसे पहले हम जानते हैं कारेशाला क्या होती है, जिसे हम इंगलिश में बोलते हैं वर्कशॉप, तो कारेशाला क्या होती है, ये एक निश्चित विशय पर की जाने व वो उन्हें motivate कर रहा है और तरीके बता रहा है कि किस किस तरीके से उन्हें कारे करना है तो हम कह सकते हैं कि कारेशाला जो है एक निश्चित विसे पर की जाने वाली परीचर्चा होती है और जिसमें कुछ परयोगिक कारे होता है और जिसके सदस से अपने ज्ञान और अनुभव का आदान परदान करके उस विसे के बारे में सीखते हैं तो उसे हम कहते हैं कारेशाला ठीक है ने तो उसे हम कहते है कारिशाला में परयोगिक कारे और ज्ञान को अधिक महतु दिया जाता है और अधिकतर सदस्य जो होते हैं इसमें वो निमंत्रित सदस्य होते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि जो कारिशाला होती है वो निमंत्रित सदस्यों के द्वारा ही आरंब की जाती है तो इंगलिश में समय से वर्षॉप कहते हैं आसा करता हूँ आप इसे समझ गये होंगे एक परकार से विसे पर की जाने वाली परी चर्चा अब इसका उद्देश क्या होता है कारिशाला का तो इसके उद्देश जो है वो अलग-अलग विचारगों के दोरा अलग-अलग बताए गए हैं लेकिन यहाँ पर कुछ महत्पून उद्देश लिखे गए हैं जैसे कि जो विशय है उससे संबंदित समस्याओ का समाधान निकालना पहला उद्देश होता है कारेशाला का और दूसरा होता है उद्देश एवं विदियो का समोहिक रूप से निर्धारन करना ये दूसरा के महत्व को समझना भी इसका मुख्य उद्देश होता है कारेशाला का और व्यक्तिकत रूप से भाग लेने तथा कारे करने की योगता का विकास करना तो इस चार जो हैं ये पर्योग शाला के मुख्य उद्देश माने जाते हैं मैं एक बार फिर से पता देता हूं विशय का इस पस्टिक करन करके उसके वेवहारिक पक्ष के महत्व को समझना और भाग लेना तथा कारे करने की योगता का विकास करना ये चार उद्देश जो हैं ये कारेशाला के हैं इसे आप ध्यान से दिमाग में बैठा लें क्योंकि यहां से कोशन जरूर पूछा जाता है अ इसमें कई सारे लोग भागिदार होते हैं तो कई बारे कोशन भी आता है कि विचार संगोस्टी या कहें कि हम सेमिनार में कौन-कौन से लोग भागिदार होते हैं तो पहला तो होता है व्यवस्थापक ठीक है व्यवस्थापक जो की सेमिनार का मुख्य आयोजक होता है वक्तागण जो की बोलते हैं, बोलने के लिए होते हैं, आप देख सकते हैं इस इमेज में, कि ये वक्ती जो है, ये बोल रहा है, तो ये कहलाएगा ये वक्तागण, और नेक्स्ट होते हैं, इसमें महत्पून भागिदार, देखें, जो सेमिनार होता है, जिसे हम कहते हैं, व कि विशार गोस्टी के या कहें की सेमिनार के। तो ये सारे भागिदार हैं। देख सकते हैं आप ये लोग जो बैठे हुए हैं। ये सारे भागिदार हो गए। और ये अद्देक्ष होता है जो मुख्य विशय की घोशना करता है वक्तागण जो किसी विशय पर वक्तव्य देने के लिए आता है और भागिदार वो होते हैं जो उस वक्तव्य को सुनने आते हैं तो विचार गोश्टी जो है अगर हम इसकी बात करें तो इसमें क्या होता है किसी विशय पर चिंतन किया जाता है इसमें एक वक्ता जो है किसी विशय के बारे में जानकारी देता है और भागिदार जो है उस विशय के परती अगर उनकी रूची होती है तो वो से सुनने के लिए आते हैं तो यही होता है विचार, गोस्टी के अंदर, सैमिनार के अंदर और इसका जो आयोजन है मुखे रूप से इसी कान किया जाता है ताकि विशय से संबंदित ज्यान जो है वो बढ़ सके ठीक है तो आप आगे चलते हैं विचार संगोस्टी यानि सैमिनार के आखिर में उद्द इस तरपर तो इसके जो उद्देश होते हैं पहले तो मैं बता दूँ एक परजातांत्रिक देश होने के नाते सैमिनार जो है वो एक देश के लिए काफी महत्पून होता है क्योंकि सैमिनार ही एक वो कह सकते है स्टेज होता है जिस पर लोग अपने विचार को अभिवेक् पाते हैं और एक परजातांत्रिक देश यानि डेमोक्रिटिक कंट्री के लिए इससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकती कि वह व्यक्ति समाज के सामने अपने विचारों को रख सके तो हम कह सकते हैं कि एक परजातांत्रिक राष्ट के लिए जो सैमिनार है वो काफी महत्प बावा देना अब इससे और भी कई सारे फाइदे होते हैं यहां हम इसे यह भी कह सकते हैं इसके मुख्यों देश है पहला इससे की विचलेशन और अलोचनात्मक चमता का विकास होता है वेक्ति के अंतर किसी भी विशय को अच्छी तरह से समझना आता है वेक्ति को उसकी अलोचना भी विवेक्ति अच्छी तरह से कर पाता है अगर वो सेमिनार को अच्छी तरह से आयोजित कर अमतलब उसमें भागिदार बनता है तो नेक्स्ट विचार गोस्टी से मूल्यांकन करने की योगता बढ़ती है evaluate कर पाते हैं आप किसी भी विशेक अच्छी तरह से नेक्स्ट विचार गोस्टी से निरक्षन और अनुभव की प्रस्थूती करन की छमता का भी विकास होता है और नेक्स्ट अन्य विक्तियो की विरोधी विचार दृष्टी कोण की सहन सीलता का भी विकास होता है तो हम कह सकते हैं इन सभी कारणों से जो है विचार गोस्टी या सेमिनार का आयूजन किया जाता है और ये जो है, ये उद्देश होते हैं लेकिन अगर परमुख उद्देश पूछा जाये तो विक्ति के अंदर ग्यानात्मक और भावनात्मक उच्छ विचारों का विकास करना अब बात करते हैं विचार गोस्टी के प्रकार कि कितने प्रकार के होते हैं तो मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं, पहला होता है लगू विचार गोस्टी, जब छात्र इस्तर पर ये किया जाता है, कक्छा इस्तर पर, जिसमें छात्र स्वयम जो हैं, इसके आयोजक होते हैं, तो उसे हम कहते हैं लगू विचार गोस्टी, नेक्स्ट होता है किसी संस्था द्वार आयुजित किया जाता है या किसी विभाक कॉलेज के जो डिपार्टमेंट्स होते हैं इंदी डिपार्टमेंट्स प्लिटिकल साइंस डिपार्टमेंट्स इंग्लिस डिपार्टमेंट्स तो जब डिपार्टमेंट्स के द्वारा जो विचार संगोस्ट मिनार हो रहा है तो हम उसे कहेंगे रास्टे विचार गोस्थी चोथा होता है अंतर रास्टे विचार गोस्थी यह जो होता है इंटरनेशनल लैवल पर होता है जिसमें विस्व venus के लगभग सभी देश हिस्सा लेते हैं ऺगा तो 4 इस तर पर इसका अउयोजन किया जाता है, अब बात करते हैं संमेलन का, संमेलन एक परकार की सभा होती, आप इस इमेज को देखकर अच्छी तुना से समझ जाएंगे, किस तरीके से एक जो होता है इसमे अध्यक्ष होता है, और ये सारी चेर्स लगी हुई हैं, इसमें भागिदार जो होते हैं, वो सामिल होत के लिए एक निश्चित समय के लिए रिए कारे पर समस्यान कहीं कि करना अब मैं कैना कि के लिए लुक्त गोन एफ दूट हो खोख दो पड़ती है और का सता हैं , Idaho qualche जो विषय होता है उसे संब्धित चर्चाएं की जाती है तो हम कह सकते हैं कि ये परकार की सभा होती है और कहते हैं कि ये सिक्षा की छेतर में उच्च अधीगम के लिए एक महत्पून पर्विती है शिक्षा के ग्यानात्मक और भावनात्मक उद्देश की प्राप्ती की जाती है इसके द्वारा ठीके नहीं और यह एक बड़े समू की सभा होती है और इसके अंतरगत ततकालीन गंभीर समस्याओ पर विचार किया जाता है तो यह जी आप याद रखें इमेज को अगर आपने देख लिया अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो अब जो सम्मेलन जिसे हम कॉन्फरेंस भी कहते हैं अब यह तीन इस्थर पर इसका आयोजन किया जाता है पहला होता है छेत्रे सम्मेलन जो की छेत्रे समस्याओ से संबंदित होता है छेत्रे समस्याओ की चर्चा जिसमें की जाती है दूसरा होता है राष्टे सम्मेलन जिसमें राष्टे धार्मिक, सैक्षिक, समाजिक वाराजनेतिक विसेओ की चर्चा की जाती है तीसरा होता है अंतरास्टे सम्मेलन इसमें मानविय समस्या वा वैज्ञानिक अविस्का रितियदी की चर्चा की जाती है तो हम कह सकते हैं कि तीन इस तर पर इसका योजन किया जाता है नेक्स्ट है परी समवाद किसे कहते हैं तो परी समबाद क्या होता है कि जब किसी एक से अधिक व्यक्तियों की राय के अनुसार किसी तरह का निर्णे लेना होता है तब ऐसे व्यक्तियों आपस में बैठ कर जब उस विशाय पे वारत लाप करते हैं तो उसे हम कहते हैं परी समबाद ठीक है ने अब मैं आपको समझाता हूँ जैसे कि मानलो कोई decision है कोई कह सकते हैं कोई society है अगर एक society है तो इस society में अगर कोई भी काम करना होगा तो society का in charge होगा वो ही उसी के बात उसी के निर्ने कर लेने से कोई काम ने हो जाएगा जब तक कि society के सभी लोग उस पर अपनी र कि सभी लोगों की राय उसमें जरूरी होती है तो जब किसी विशय के ऊपर एक विक्ति की राय ना ले करके जब सभी विक्तियों की राय ली जाती है तो उसी वारतलाब को हम कहते हैं परी संबाद तो यहां से भी question पूछा जाता है कि परी संबाद क्या है तो आप इसे easily द सकें क्योंकि एक्जाम अब बहुत ही करीब है तो अगर आपने हमारी पहले की वीडियो नहीं देखिए तो उसे जरूर आप देखें लिंक आपको description में मिल जाएगा तब दक के लिए thanks for watching